ओबीसी आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आया है। हमारे साथ बात करने के लिए मध्य प्रदेश के राज्य मंत्री भारत सिंह कुशवाहा मौजूद हैं। भारत सिंह जी, एक बड़ा फैसला, जिस तरह से बातें चल रही थी कि ओबीसी को आरक्षण नहीं मिलेगा और चुनावों को लेकर रस्साकसी सियासत भी देखने को मिली, Congress ने तो कई सवाल खड़े किए।
देखिए, Congress नहीं चाहती थी कि इस वर्ग को आरक्षण मिले। Congress नहीं चाहती थी कि panchayat और नगरीय निकाय के चुनाव हों। इसलिए Congress ने ये षड्यंत्र पूर्वक बहुत सारी चीज़ों को बीच में लोगों को बरगलाने का भी काम किया। कोर्ट में भी उनने जो पक्ष रखना चाहिए था, मैं तो ये कहूँगा कि जो इस वर्ग को आरक्षण से वंचित करने का काम अगर पाप किसी ने किया था तो Congress ने किया था। भारतीय जनता पार्टी का हमेशा से ये स्टैंड रहा है, संगठन का भी रहा है, सरकार का भी रहा है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने सदन के अंदर चलते हुए सदन के अंदर ये घोषणा की थी कि हमारी इच्छा है सरकार की कि जो चुनाव हों आरक्षण के साथ हों, आरक्षण की व्यवस्था के अनुसार हों, और उसी के तहत माननीय मुख्यमंत्री जी ने संवेदनशीलता का परिचय देते हुए प्रदेश के इस वर्ग के हित में न्यायालय में जो पक्ष रखा, अपने वकीलों के द्वारा जो रखवाया गया, उसी का परिणाम है कि आज न्यायालय से इस वर्ग को न्याय मिला है। और इस वर्ग को न्याय दिलाने के लिए मैं मुख्यमंत्री जी को बहुत बहुत बधाई देता हूं, साधुवाद देता हूं और दिल से जनता की ओर से पुनः बधाई देता हूं।
बिल्कुल, एक बड़ी बात इन्होंने यहाँ पर कही है कि Congress हमेशा से ओबीसी एससी एसटी की विरोधी रही है। हालांकि उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है उसको लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का भी धन्यवाद ज्ञापित किया है। इसके अलावा प्रदेश सरकार की भी जमकर तारीफ की है। कैमरामैन करण बारसी के साथ प्रहलाद सेन, Bansal News, ग्वालियर।